राजस्थान सरकार ने किसानों को गेहुं खरीद पर MSP के अलावा बोनस देने की तयारी की है। इसे किसानों के दिल्लो चलो मार्च से जोड़ कर देखा जा रहा है। क्योंकि बीते दिन केंद्र सरकार ने MSP दरों पर गेहुं खरीद समय से पहले करने को कहा है। हालां कि राजस्थान सरकार को मुफ्त राशन योजना के तहट राज्य के लाभार्थियों को वितर्न करना है और इसके लिए भी सरकार गेहुं खरीद की तयारी कर रही है। जबकि चुनाव वादों में किसानों को गेहुं खरीद पर बोनस देने का एलान किया गया था। राजस्थान गेहुं खरीद के लिए किसानों को 125 रुपए प्रती क्विंटल बोनस की पेशकश करेगा। बिजनेस लाइन की रिपोर्ट के अनुसार राजिकी ओर से 2275 रुपए प्रती क्विंटल के MSP के उपर गेहुं की खरीद पर 125 रुपए प्रती क्विंटल के बोनस की घोशना के बाद केंद्र सरकार को राजस्थान में कोई समस्या नहीं दिख रही है। क्योंकि इस गेहुं की खरीद सारवजनिक वितर्न प्रणाली के लिए वास्तविक आवशक्ता से कम होने की संभावना है। पर बोनस की घोशना करने से रोक दिया था जिस पर उसने किसानों से गेहुं और धान खरीदा था। कि इसमें शर्ट थी कि यदि कोई राजे बोनस की घोशना करता है तो केंद्र की खरीद एक वर्ष के लिए राजे की वास्तविक आवशक्ता तक सीमित होगी। केंद्र ने कम उत्पादन और फसलक्षती के कारण 2022-2023 में राजस्थान से केवल 0.1 लाक टन गेहुं खरीदा था। जिसे 2023-2024 में बढ़ाकर 4.38 लाक टन कर दिया। इसी तरह 2021-2022 में केंद्र सरकार ने राजस्थान से रिकॉर्ड 23.4 लाक टन गेहुं खरीदा था। देश भर में केंद्र सरकार की ओर से लक्षे से कम खरीद के कारण पिछले दो वर्षों में गेहुं की खुले बाजार में कीमतें उंची रही। ट्रेडर्स ने कहा कि हम यह देखने के लिए इंतजार करेंगे कि इस साल बाजार दरें कैसी रहेंगी। इस साल अच्छी फसल की उम्मीद है जिससे कीमतें नीचे ही रहने का अनुमान है। लेकिन अगर उपज में गिरावट होती है तो गेहुं की कीमत 2400 रुपए प्रत ट्रेड़्स टीवी झाल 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 झाल